Hello foodies, welcome to Rasoi ka Swaad. कैसे हैं आप सब? होप करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ चीज़ बर्स्ट pizza. ये डबल चीज़ बर्स्ट pizza है, बिल्कुल डोमिनोज़ स्टाइल बना हुआ है और आप देख सकते हैं कि ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है और खाने में भी उतना ही टेस्टी है। आजकल के जो सीज़न चल रहा है, आजकल का जो माहौल चल रहा है, उसमें हम लोग बहुत ज़्यादा, ख़ास तौर से हमारे बच्चे बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं डोमिनोज़ या Pizza Hut जैसा pizza खाने के लिए। तो फ्रेंड्स, इसमें मैंने डिटेल में आपको पूरी तरह से बताया है कि आप अपने घर में बेस से लेकर के पूरा pizza आप किस तरीके से आसानी से अपने घर में बना सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले बेस तैयार करते हैं। हमने लिया है दो कप आटा, इसमें हमने डाला है one teaspoon dry active yeast, two teaspoon sugar और वन से हाफ टी स्पून आप नमक ले सकते हैं। ये सारी चीज़ें हम डाल करके गुनगुने पानी से हम इसको अच्छी तरीके से गूँध लेंगे। बिल्कुल सॉफ्ट आटा इसका हमें लगाना है और दो कप मैदे में एक कप पानी पूरा जाता है। पानी हमारा गुनगुना होना चाहिए और इसके साथ वन टेबल स्पून oil जाएगा। ऑलिव oil भी आप ले सकते हैं या आप वेजिटेबल oil ले सकते हैं। इसको स्ट्रेच एंड फोल्ड मेथड से करते हुए हमें अच्छा आटा इसका तैयार कर लेना है और फिर इसको ढक करके एक घंटे के लिए गर्म जगह पर रख देना है। चलिए अब हम इसकी लेयरिंग के लिए तैयार करते हैं। जो topping हमें बनानी है वो हमें बनानी है garlic paneer की। तो वो हमने बनाया है। पहले हमने कढ़ाई चढ़ा दी है, उसमें डाल दिया है दो चम्मच बटर। बटर जब मेल्ट होने लग जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे लहसुन। ये करीब 10 से 12 लहसुन है जिसको हमने अच्छी तरह से crush कर लिया है। आप चाहें तो इसे चॉप भी कर सकते हैं, लेकिन crush करने से इसका स्वाद बहुत अच्छा आएगा। हाई फ्लेम पे अब हम इन दोनों चीज़ों को बस हल्का सा भुनेंगे और उसके बाद इसमें डाल देंगे paneer, जिसको हमने बिल्कुल छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। और बहुत ही कम टाइम के लिए बस हमको इसको हल्का सा सौते करना है, जिससे कि सारे paneer के ऊपर garlic और बटर अच्छी तरह से कोट हो जाए। सीजनिंग के लिए हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और बहुत हल्की सी काली मिर्च। काली मिर्च अगर आपको नहीं पसंद है तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Recipe पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा। देखिए हमारा garlic paneer जो है वो बिल्कुल तैयार हो गया है। ये हम बना रहे हैं बिल्कुल garlic फ्लेवर में चीज़ बर्स्ट pizza. तो इसमें हमने garlic का यूज़ बहुत ज़्यादा किया है। अभी हम इसके नीचे जो हम अपना बेस तैयार करेंगे उसमें नीचे भी हमने garlic बटर लगाया है, जो कि हमने बटर को केवल रूम टेम्परेचर पे रखा था और उसके बाद उसमें थोड़ा सा क्रश किया हुआ गार्लिक डाल दिया था। देखिए हमारा गार्लिक पनीर जो है वो तैयार हो चुका है। इसको हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए। हमारा आटा देखिए एक घंटे के बाद बिल्कुल फूल करके बिल्कुल डबल से ज़्यादा साइज़ का हो गया है। थोड़ा सा सूखा आटा हाथ में लगाइए, एक्स्ट्रा एयर को पंच कर दीजिए और उसके बाद अपना सरफेस एरिया बहुत अच्छी तरह से क्लीन करके थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करिए और उसके बाद रोल करके आटे की लोइयाँ कट कर लीजिए। नीचे का जो बेस हमें बनाना है वो थोड़े बड़े साइज़ का बनाना है, तो उसकी लोई आप थोड़ी सी बड़ी रखिएगा। और इस तरीके से रोलिंग पिन से रोल करते हुए हमें एक बहुत बड़े साइज़ की, जिस हिसाब से आपकी ट्रे हो, मैं ये Microwave में बनाने जा रही हूँ तो ये मैंने Microwave प्रूफ ट्रे ले ली है। और अब हम नीचे लगा देंगे ये गार्लिक बटर, जो मैंने अभी आपको बताया कि मैंने गार्लिक और बटर को मिक्स करके बस एक पेस्ट जैसा तैयार कर लिया था, वो हम बेस पे लगा देंगे, जिससे कि उसके जो क्रस्ट है उसमें एक बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर भी आ जाएगा और क्रस्ट का फ्लेवर भी बहुत अच्छा हो जाएगा। तो ये नीचे की लेयर हमारी तैयार हो गई है। बड़ी सी रोटी जैसी हमने इसको बनाया था इसका लेयर को, और इसके बाद इस तरीके से हम पूरे ट्रे के ऊपर जो आपकी ट्रे आपने ली है बेकिंग ट्रे, उसके ऊपर हम पूरा लगा देंगे। और इसके बाद इसको फोक से अच्छी तरीके से, जैसा वीडियो में दिखाया जा रहा है बिल्कुल उसी प्रोसेस से इसको इस तरीके से कर लेंगे, जिसमें कि इसमें एयर ना बने और ये फूले नहीं। अब इसकी फर्स्ट लेयर पे लगा देंगे pizza sauce. Pizza sauce की रेसिपी आपको मेरे चैनल पे मिल सक मिल जाएगी, जिसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया रहेगा। अब एक लेयर हम एक अच्छी सी mozzarella cheese grace ग्रेट करते हुए इसके ऊपर डाल देंगे। अब हम इसकी दूसरी लेयर तैयार करेंगे। ये थोड़ी सी छोटी साइज़ की बनेगी। और फ्रेंड्स, लेयर बनाते टाइम ध्यान रखिएगा, बहुत मोटी लेयर नहीं रखिएगा, नहीं तो आपका पिज़्ज़ा बहुत मोटा हो जाएगा। अब हम नीचे वाले लेयर को थोड़ा स्ट्रेच करते हुए उसके ऊपर फोल्ड करेंगे, जैसा कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। चारों तरफ से अच्छी तरह से सील कर देंगे और फिंगर्स के टिप से इस तरीके से दबाते हुए इसको प्रॉपरली सील कर देंगे। और जो ऊपर की लेयर है उसको भी फोक से बिल्कुल उसी तरीके से प्रिक करेंगे जैसे कि हमने अभी नीचे वाली लेयर को किया था। ऐसा करने से जो अंदर एयर बनेगी वो पूरी रिलीज़ हो जाएगी और आपका जो pizza है वो फूलेगा नहीं, रोटी या पूरी की तरह से फूलेगा नहीं। फिर से वैसे ही pizza sauce की एक लेयर लगाएंगे, फिर एक लेयर चीज़ की डालेंगे। बहुत ही चीज़ी pizza हमारा ये बन करके तैयार होने वाला है। अब इसके ऊपर हमने जो गार्लिक पनीर तैयार किया था उसकी एक लेयर लगा देंगे। फ्रेंड्स, टॉपिंग्स आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप इस पर कोई भी topping लगा सकते हैं, कॉर्न की लगा सकते हैं, कैप्सिकम, अनियन की लगा सकते हैं, जो topping चाहे आप वो लगा सकते हैं। और अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा mix herb या ऑरिगेनो या चिली फ्लेक्स जो भी चीज़ें हैं वो सब के हर्ब्स आप इसके ऊपर स्प्रेड कर दीजिए, थोड़े से ऑलिव्स रख दीजिए और इसके बाद हम इसको रख देंगे 10 मिनट के लिए। तब तक हम अपने अवन को Preheat कर लेते हैं। हमारा Microwave 190 degree पे Preheat हो चुका था। अब हमने इसको रख दिया है 25 मिनट के लिए बेक होने के लिए। 25 मिनट के बाद हमारा pizza बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं कि ये कितना अच्छा बेक हुआ है। जितना अच्छा ये देखने में लग रहा है फ्रेंड्स, उतना ही चीज़ी बस्टर करता हुआ ये pizza बना था। बहुत ही टेस्टी pizza ये लग रहा था और बहुत ही अच्छा लगा बच्चों को। तो फ्रेंड्स होप करती हूँ कि आप ये pizza ज़रूर ट्राई करेंगे। बेस से लगाए सारी चीज़ें मैंने बहुत डिटेल में आपको बताई हैं, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। हमें बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.